Hello friends, welcome back to my channel Ak Gyanshala. आज की इस वीडियो में मैं आपको DSSSB junior secretariat assistant यानी कि एलडीसी के एग्ज़ाम पैटर्न और डिटेल सिलेबस के टॉपिक वाइज बताने वाला हूँ और उसमें आपको मेन टॉपिक्स बताऊंगा जिससे ज़्यादा ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एग्ज़ाम पैटर्न की कि इसका एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होता है। इसमें जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट यानी कि एलडीसी में आपके पांच सेक्शन होते हैं। हर सेक्शन आपका चालीस चालीस क्वेश्चन का और चालीस चालीस मार्क्स का होता है। पहला आपका सेक्शन होता है general awareness and current affairs का, इस ये आपका चालीस नंबर का होगा। दूसरा होगा general intelligence and reasoning ability, जिसमें आपके रीजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, ये भी आपका फोर्टी मार्क्स का और फोर्टी क्वेश्चन का होगा। तीसरा होता है आपका अर्थमेटिक एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी, जो आपके मैथमेटिक्स होती है। चौथा होगा आपका हिंदी लैंग्वेज और फाइव आपका इंग्लिश लैंग्वेज, इसमें दोनों लैंग्वेज पूछी जाएंगी, इंग्लिश और हिंदी, ठीक है। और सभी सेक्शन आपके चालीस चालीस नंबर के होंगे और चालीस चालीस क्वेश्चन के होंगे। हर एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा, ठीक है। तो आपका जो टोटल पेपर होगा वो दो सौ मार्क्स का होगा और आपको इसमें टू आवर्स का टाइम मिलेगा। आपको टू आवर्स में ये पेपर कंप्लीट करना होगा। और नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग का भी ध्यान रखना होगा। आपका ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी। अगर आप एक क्वेश्चन सही कर देते हैं और दूसरा गलत हो जाए तो आपका एक नंबर नहीं मिलेगा आपको, आपको ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव नंबर मिलेंगे, क्योंकि आपका गलत होने की वजह से ज़ीरो पॉइंट टू फाइव नंबर कट जाएगा। उससे पहले आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपके पास इसी तरीके की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। इसके अगर सिलेबस की अब बात करते हैं, पहले सेक्शन में आपका जनरल अवेयरनेस के को बात करते हैं। इसमें आपका current affairs, history, polity, constitution, sport, art and culture, geography, economics, everyday science, scientific research और नेशनल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इंस्टीट्यूशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब इसमें आपको मैं मेन मेन टॉपिक्स बता देता हूँ कौन कौन से हैं।
इसमें आपका करंट अफेयर से आपके तीन से पाँच से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें से आपका हिस्ट्री, पॉलिटी और कॉन्स्टिट्यूशन, इनमें से आपसे बहुत कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आपसे स्पोर्ट्स में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ज़्यादा, आर्ट एंड कल्चर से भी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर आपका ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, इनसे भी कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और एवरीडे साइंस आपका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप इसे तैयार कर लेते हैं तो इससे आपके चार से पाँच क्वेश्चन आते हैं। अगर आप चार से पाँच क्वेश्चन सही कर देते हैं तो आपके इसी सब, इसी सेक्शन से चार से पाँच नंबर हो जाएंगे, ठीक है। साइंटिस साइंटिफिक रिसर्च भी इम्पोर्टेंट है और national international organisation institutions institutions ये भी इम्पोर्टेंट है। अब जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग की बात करते हैं। इसमें आपका analogies, similarities, differences, space visualisation के क्वेश्चन और problem solving, coding, decoding, analysis, judgement और डिसीजन मेकिंग, ऐसे सभी टॉपिक्स हैं जो आपके यहाँ पर लिखे हुए हैं, ठीक है। अब आपको मेन टॉपिक्स मैं बता देता हूँ। इसमें से आपका एनालॉजीज, ये आपका मेन टॉपिक्स है। सिमिलरिटीज़ के भी आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे इसमें से, और आपका इसमें एनालिस जजमेंट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये इम्पोर्टेंट है। और आपका डिसीजन मेकिंग, इससे ही आपके चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। और आपका रिलेशनशिप एंड कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछा जाता है, ये भी इम्पोर्टेंट है। और आपके दो से तीन क्वेश्चन इसमें अर्थमेटिक रीजनिंग रीजनिंग से मिल जाएंगे। और आपको इसमें वर्बल एंड फिगर क्लासिफिकेशन के दो से तीन क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। ये आपके सभी मेन मेन टॉपिक्स हो जाएंगे, ठीक है। अब आप मैथ मैथ की बात करते हैं। मैथ में आपका decimal simplification, data interpretation, fraction और एलसीएम एचसीएफ और ratio, proportion, percentage, average, profit and loss, discount, simple and compound interest, mensuration, time and work, time and distance, tables and graph से क्वेश्चन आते हैं। आपको इसमें मेन टॉपिक्स बता देता हूँ जिनमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसमें आपको मिलेगा सिंप्लीफिकेशन, जो आपका पोर्शन है, इसमें आपका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी में से आपके आठ से बारह क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हर एक क्वेश्चन एक नंबर का है, तो आपके आठ से बारह नंबर सिंप्लीफिकेशन से ही बन जाते हैं, ठीक है। फिर आपका रेशो और प्रोपोर्शन, इससे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं तीन से चार, तीन से चार क्वेश्चन आपके यहाँ से बन जाएंगे।
अ, फिर आपका एवरेज, एवरेज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एवरेज में भी आपके दो से तीन क्वेश्चन होते हैं। फिर आपका टाइम एंड वर्क, ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसमें से आपसे पाँच से छः क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आपका प्रॉफिट लॉस से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आपका जो सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट है, यहाँ से भी आपसे तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब हम हिंदी की बात कर लेते हैं। हिंदी में आपसे वोकेबलरी पूछी जाती है, ग्रामर में आपसे पूछे जाते हैं संधि विच्छेद और संधि, समास आपके पूछे जाते हैं, उपसर्ग पूछे जाते हैं, पर्यायवाची शब्द पूछे जाते हैं, विलोम शब्द और सूक्ष्म शब्द, युग्म शब्द, वाक्य शुद्धि, वाच्य क्रिया और अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, और आपसे मुहावरे भी पूछे जाते हैं, ठीक है। आपका सिनोनियम्स, एंटोनियम्स उन्हें कहते हैं, पर्यायवाची वगैरह, विलोम शब्द, ठीक है। इनका करेक्ट यूसेज पूछा जाता है। अब हम इंग्लिश की बात करते हैं तो इंग्लिश में आपका कॉम्प्रिहेंशन आएगा, वोकेबुलरी आएगी, ग्रामर आएगी, जिसमें आपका closest, cloze test, parajumbles, multiple meaning error spotting, आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा फिल इन द ब्लैंक्स का, वो होगा आपका, मिसलिनियस होगी, पैराग्राफ कंप्लीशन होगा, सिनोनियम्स और एंटोनियम्स होंगे, आपकी वोकेबलरी होगी, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच होगी और एक्टिव एंड पैसिव वॉइस होगा, ठीक है। अब हम सिलेबस कंप्लीट हो गया, अब हम बात कर लेते हैं कंपटीशन के लिए बेस्ट बुक कौन सी रहेंगी, ठीक है। अगर हम जनरल अवेयरनेस की बात करें तो जनरल अवेयरनेस के लिए सबसे जो अच्छी बुक है वो ल्यूसेंस की जनरल नॉलेज की बुक है। ये सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत अच्छी बुक मानी जाती है। इसी से सारे क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं, जो भी आपका जनरल अवेयरनेस होगा सब इसका इसमें कंप्लीट हो जाएगा। दूसरा आपका प्रतियोगिता दर्पण की एक बुक आती है, वो आपको मिल जाएगी। और तीसरा हमारा आपका, आप जिस पर वीडियो देख रहे हैं, Ak Gyanshala का यूट्यूब चैनल, जिसमें आपको सभी तरीके के करंट अफेयर्स के ऊपर वीडियो मिल जाएगी। यहाँ पर आपको जो डे रिपीटेड क्वेश्चन होते रहते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, उन पर वीडियो मिल जाएंगी आपको। मतलब अच्छे से आप Ak Gyanshala यूट्यूब चैनल से अपनी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको अपना करंट अफेयर्स बूस्ट करना हो तो आप उसके लिए हिंदुस्तान टाइम्स यूज कर सकते हैं, या फिर हमारे यूट्यूब चैनल पे भी आपको इसकी वीडियो मिल जाएंगी। जनरल रीजनिंग की बात करें तो इसमें आपका आर एस अग्रवाल की आपकी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बुक होगी ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, ठीक है। और राजेश वर्मा की ऑब्जेक्टिव बुक।
हिंदी के लिए आपके आपके पास अगर एनसीईआरटी की हिंदी ग्रामर की बुक है तो वो आपके लिए बेस्ट रहेगी, आप उससे उसी से तैयारी कर सकते हैं। और अरिहंत की पब्लिकेशन भी अच्छी, अरिहंत पब्लिकेशन की सामान्य हिंदी। इंग्लिश की हम बात करें तो एस पी बख्शी की general English book, objective general book और दिशा एक्सपर्ट्स की टिप्स एंड टेक्निक्स बुक, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आपको अपनी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी अच्छी करनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और मिलते हैं अगली वीडियो में।